नमस्कार दोस्तों, मैं नरेश आपका होस्ट स्वागत करता हूं MISSION MARKETING चैनल में। और आज हम चर्चा करेंगे इंसेक्ट और पेस्ट की। तो आज मैं सबसे पहले आपसे प्रश्न पूछ लेता हूं। आज का मेरा सवाल है कि आप कैसे पहचानेंगे कि कौन सा जीव जो है वो इंसेक्ट है और कौन सा जीव जो है वो पेस्ट है। इंसेक्ट और पेस्ट में कैसे आप डिफरेंस करेंगे, कोई एक लक्षण जो है मुझे comment कर दीजिए ताकि मुझे आपके comment मिलने से कुछ मजबूती मिले, कुछ प्रोत्साहन मिले। और इसी के साथ जो है हम शुरू करेंगे इंसेक्ट और पेस्ट की जानकारी देना। साथ में जो है मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि video को अंत तक पूरा देखें और पूरा देखें, स्किप ना करें, क्योंकि स्किप करने से कई बार कुछ लाइनें दब जाती हैं और वो आपके काम की हो सकती हैं।
नमस्कार दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन का प्रयोग करें, साथ में बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और उसको लाइक।
तो शुरू करते हैं इंसेक्ट और पेस्ट की जो है चीज़ें। देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो केवल घर में पाई जाती हैं, लेकिन घर में जितने कीड़े मकोड़े मच्छर मक्खी पाए जाते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो सारे के सारे जो हैं इंसेक्ट हों। प्रत्येक इंसेक्ट एक पेस्ट हो सकता है, लेकिन प्रत्येक पेस्ट जो है वो इंसेक्ट नहीं हो सकता है। दूसरा, पहचानने के लिए जैसा मैंने सवाल भी पूछा था और आप उसका जवाब यदि नहीं जानते हैं तो मैं बता देता हूँ, जिसमें तीन जोड़ी पैर यानी कि छह टांगें जिसमें होती हैं उसको आप इंसेक्ट कह सकते हैं। इसका शरीर तीन भागों में बटा होता है। तो ये इंसेक्ट को पहचानने के लिए इतनी सी डेफिनेशन सफिशिएंट है। अब बात करते हैं कि कुछ घरेलू इंसेक्ट पेस्ट होते हैं और कुछ जो है गोदाम के इंसेक्ट पेस्ट होते हैं। घरों में जो ट्रीटमेंट होता है उसे Pest control कहते हैं और गोदामों में जो कीट नियंत्रण होता है उस पद्धति को Fumigation कहते हैं। अब Fumigation में भी जो है वो दो तरीके से काम होता है। एक तो जो है एल्यूमिनियम फास्फाइड के द्वारा ट्रीटमेंट होता है और ये साल में दो बार होता है, प्री मानसून और पोस्ट मानसून। ये गवर्नमेंट की गाइडलाइन है कि प्री मानसून आपको एक बार ट्रीटमेंट करना होता है और पोस्ट मानसून एक बार आप जो है वो ट्रीटमेंट करते हैं। क्योंकि बरसात का जब सीज़न स्टार्ट होता है, मानसून जब आता है, उस समय ह्यूमिडिटी गोदामों के अंदर जो है इतनी बढ़ जाती है जिसके कारण इंसेक्ट और पेस्ट जो है वो आसानी से पनप जाते हैं। उन्हीं को कंट्रोल करने के लिए, ताकि उनका परिवार जो है उसको नष्ट किया जा सके, जो अंडा है, जो लार्वा है, जो पीपा है, जिस भी अवस्था में है उसको किल किया जा सके, ताकि तीन से चार महीने स्टॉक आराम से निकल जाए। और जब एक बार जो है मानसून ख़त्म हो जाता है तो प्रिकॉशनरी तौर पे किया जाता है। इसके बीच-बीच में भी टेस्टिंग होती रहती है और सैम्पलिंग करके देखते हैं, यदि इंसेक्ट पेस्ट होता है तो आवश्यकता के अनुसार तब भी जो है हम एक एक्स्ट्रा करते हैं। Pest control घरों में हो गया, गोदामों में Fumigation हो गया, और Fumigation भी दो तरीके से हो गया, एक एल्युमिनियम फॉस्फाइड के द्वारा, दूसरा मिथाइल ब्रोमाइड के द्वारा, जिसे हम Mbr fumigation कहते हैं। अब आप पूछेंगे कि क्या सभी अवस्था में Mbr किया जा सकता है या Mbr क्या है और कैसे ट्रीट किया जा सकता है, तो वो एक बड़ा विषय है, उस पे जो है अलग से video आपको बना करके दी जा सकती है अगर आपके comment मुझे मिले तो। ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप मेरे से कैसी video चाहते हैं, क्या कंटेंट चाहते हैं और कितना चाहते हैं। जितना आपका जो है प्यार और सपोर्ट मिलेगा उतनी video आपको मिलती रहेंगी। मैं आपसे यही उम्मीद करता हूं कि जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर कर दें, साथ में एक छोटा सा comment कर दें। अच्छा भी कर सकते हैं, बुरा भी कर सकते हैं, comment आपकी दिल की ख्वाहिशें हैं। अगर आप बुरा comment करते हैं तो उससे हमें ये पता चलता है कि हमारी video में ये कमी रह गई है, जिसको हम अगली video में सुधारने की कोशिश करते हैं। और यदि आप सारे ही comment अच्छे कर देंगे तो फिर जो है हमें ओवर कॉन्फिडेंस हो जाता है और video उतनी अच्छी नहीं बन पाती। तो जो जेन्युइन चीज़ है उसको आप लिखें, लिखने से हमें उसका अलर्ट मिलता है और साथ में एनर्जी मिलती है। यही हमारा कोल्ड ड्रिंक है। अब हम बात करेंगे एल्यूमिनियम फास्फाइड की। तो एल्यूमिनियम फास्फाइड जो है वो डोमेस्टिक के लिए फ्यूमिगेट करने के लिए एक बहुत ही अच्छा फ्यूमिगेंट है और खूब अच्छे से पेनिट्रेट करता है, इजीली अवेलेबल है, गवर्नमेंट अप्रूव्ड है। अब बात करते हैं कि इससे जो है जो Fumigation होता है वो किन किन स्टेज में होता है। देखिए, जब आप किसी गोदाम में अपनी कमोडिटी को इन्वर्ट कर लेते हैं, सबसे पहले तो आप इन्वर्ट करने से पहले ही उसको जांच पर रख लें कि उसमें इंसेक्ट नहीं हो। यदि हैं तो जैसे ही आपका स्टैक कंप्लीट होता है आप उसको फ्यूमिगेट कर दें। ये हर अवस्था में पेनिट्रेट करके जो है वो इंसेक्ट को किल करता है, सभी इंसेक्ट को ये किल कर लेता है आसानी से। कॉस्ट इसकी कम पड़ती है, करने में आसान है, लेकिन घातक पूरा है। आपने सुना होगा कि गेहूं में रखने वाली दवाई खा करके गांव में किसी ने आत्महत्या कर ली। तो जो एल्युमिनियम फास्फाइड है ये वही दवा है जो गेहूं में रखने की दवा होती है। इसको देसी भाषा में यानी कि ट्रेड नेम इसका सल्फास है और एक्सेल कंपनी जो है वो इसको बनाती है। और भी दो तीन कंपनियों की जो है ये केमिकल आता है। एक्सेल के अलावा इसको यूपीएल बनाती है, संध्या बनाती है और भी शायद एक दो कंपनी है जो इसको बनाती है। अलग अलग नामों से ये बाज़ार में मिल जाती है, उपलब्ध होती है। लेकिन इतनी आसानी से भी उपलब्ध नहीं होती है उन लोगों के लिए जिन्होंने लाइसेंस नहीं बनाया है। जिनके पास लाइसेंस नहीं होता है वो दो नंबर में इसको कहीं ब्लैक से ख़रीदते हैं, औने पौने दामों में लेते हैं। तो इससे बेहतर है कि आप जो गवर्नमेंट का तरीका है उसके माध्यम से चलें, अपना लाइसेंस बनाएं, आपकी कॉस्ट कम होगी और आपको जो है ये इजीली मिल जाएगी। अब आपने जो है वो लाइसेंस जो बनाना है वो Fumigation का लाइसेंस बनाना है। अंतर समझ लीजिए, Fumigation के लाइसेंस में मशीनरी और कॉस्ट जो लगेगी वो Pest control से बहुत डिफरेंट होती है। Pest control का काम में जो मशीनरी, इक्विपमेंट और दवाई सब का खर्चा होता है वो 20 से पच्चीस हज़ार रुपये होता है और पूरी कंपनी का सेटअप करने के लिए आपको एक लाख से डेढ़ लाख रुपए सफिशिएंट होते हैं एक रेजिडेंशियल Pest control कंपनी चलाने के लिए। और यदि बात करें हम Fumigation Licence और उसको चलाने की, तो आप बजट अपना जो है वो साढ़े तीन लाख से पाँच लाख रुपए मान लीजिए। इससे कम में जो है यदि आप काम करते हैं तो वो कहीं ना कहीं उलझन पुलझन में रहेगा। मशीनरी की कॉस्ट काफ़ी अच्छी खासी हो जाती है। फिर आपको टर्पोलिन ख़रीदने होते हैं, किस स्टैंडर्ड के और कैसे ख़रीदने, क्या-क्या उपकरण ख़रीदने हैं, इसके लिए हम आपको एक video अलग से बना देंगे, उसके लिए भी आपको comment करना होगा।
तो ये एक छोटा सा जो है वो आइडिया हो गया कि Fumigation जो है वो होता क्या है और कैसे होता है। Fumigation में आप ये मान लीजिए कि जो इसकी परिभाषा है वो ये है कि किसी भी एनक्लोजर को यदि आप एयर टाइट करके और उसमें गैसियस अवस्था पैदा कर देते हैं किसी भी केमिकल की, तो उससे जो गैसियस अवस्था से जो इंसेक्ट पेस्ट किल होता है वही ड्यूरेशन Fumigation कहलाता है। यानी कि ये प्रक्रिया किसी भी एनक्लोजर को एयर टाइट करना, उसमें गैसीय अवस्था उत्पन्न करना और उस एनक्लोजर को एक दिए गए निर्धारित समय तक बरकरार रखना, इस प्रक्रिया को कंप्लीट करने के लिए स्टार्टिंग से और एंड तक जितनी भी इसमें एक्टिविटी होंगी वो सारी जो है अंडर Fumigation प्रोसेस आएंगी। कुछ वीडियो और फोटोग्राफ्स के माध्यम से हम नेक्स्ट video में जो है इसको समझेंगे कि किस तरीके से जो है आप एनक्लोजर को एयर टाइट करते हैं, कैसे उसमें गैस को पेनिट्रेट कराते हैं, कितना केमिकल आपको रखना होता है और केमिकल को कहाँ कहाँ रखना होता है, कैसे उसका डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, कैसे आप उसकी डोज निकालेंगे, इसके लिए हम नया video आपको हाजिर करेंगे। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद।